So guys यहाँ पे क्रॉस विंड इतनी ज़बरदस्त है ना, आप सेवेंटी के ऊपर ले ही नहीं जा पा रहे हो। तो गाइस यहाँ पे कुछ लफड़ा हो गया, ये ओंकार हमको मिल चुका है, देखिए वो खाने के लिए बैठा है। आपका एज कितना है?
मेरा फोर्टी सेवन। राइडिंग तो मैं काफ़ी पहले से करता हूँ, लेकिन वो छोटी मोटी रहती है।
गाइस अभी हम कसारा घाट उतर रहे हैं और अपनी लाइट एकदम बहुत अच्छी तरह से काम कर रही है।
Hey guys, good morning and welcome to the channel. उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया रहेंगे। तो सुबह के साढ़े नौ बजे और हम निकल रहे हैं इंदौर से। आज जा रहे हैं घर, तो आज घर जाने का दिन है। आप देख सकते हो पीछे Kashi is already fully loaded कर दिया है। तो अभी निकलते हैं यहाँ से और चाय पीना है पहले। सुबह छः से सात के बीच में निकलना था, लेकिन अभी हो गया साढ़े नौ, काफ़ी लेट हो गया। तो चलो अभी निकलते हैं क्योंकि लंबा सफ़र है।
गणपति बप्पा मोरिया, मंगल मूर्ति मोरिया, बुलाम्बे माते की जय, हर हर महादेव। चलो गाइस, तो हमारा सफ़र शुरू होता है इंदौर से भी। मैप हमने लगाया है क्योंकि इंदौर सिटी के बाहर जाने के लिए हमें रोड मालूम नहीं है, तो अभी इंदौर सिटी से बाहर निकलते हैं। अरे ऐसे क्यों दिखा रहा है? तो गाइस थोड़ी थोड़ी ट्रैफिक है अभी यहाँ पे। एक बार सिटी से बाहर निकलेंगे तो फिर रोड एकदम, एक बार हाईवे पकड़ लेंगे तो रोड टॉप टॉप रहेगा, तो हम लोग एटी नाइन्टी पे क्रूज कर लेंगे। तो अभी सिटी से बाहर निकलते हैं। मैप लगाया है, काफ़ी सारे लेफ्ट राइट ऑलरेडी कर चुका हूँ मैं, बट ऐसी तो सिटी होती है। और हमने ऊपर से हमने ना सिटी के सेंटर में लिया था ताकि घूमने फिरने के लिए कोई दिक्कत ना हो, सब कुछ नज़दीक में रहे। भाई साहब सिग्नल से निकलते समय गप्पे मारते चल रहे हैं, पीछे अच्छी खासी गाड़ियाँ खड़ी है। सिटी is बहुत अच्छी है, इंदौर सिटी पसंद आई मुझे। खाना तो बहुत अच्छा है यहाँ पे, बहुत टेस्टी है, लोग भी ठीक ही है, मतलब अच्छे हैं। बस उनका थोड़ा ड्राइविंग में थोड़ा ये अगर मेहनत करे तो नथिंग लाइक that, because कहीं से भी कोई भी कभी भी आ सकता है। और रॉन्ग साइड से तो इतनी सारी गाड़ियाँ आती है कि आप लेफ्ट में गाड़ी चलानी नहीं चाहिए, आप राइट में ही कंटिन्यू रहनी चाहिए।
तो चलो, it was a wonderful stay in Indore, मज़ा आया। सबसे बड़ी बात है कि महाकाल के दर्शन हुए, ओमकारेश्वर के दर्शन हुए। तो हमारे जो बारह ज्योतिर्लिंग है उसमें से दो ज्योतिर्लिंग आज हमने किए, आज इस इस ट्रिप में किए। शायद से अभी हम हाईवे टच करेंगे एन एच फोर्टी सेवन। अरे हाँ, कल हम यहाँ से आए थे, यहाँ से हमने शायद से लेफ्ट लिया था। सो अभी हम कनेक्ट हो रहे हैं नेशनल हाईवे फोर्टी सेवन, यहाँ से राइट लेंगे तो हाईवे कनेक्ट करेंगे। गाड़ियाँ आ रही है, चल भाई चल, अभी तो चल, अभी घुस गया ना, अभी क्या के लिए रोक रहा है। तो, तो दोस्तों शायद से हम अभी सिटी से बाहर आ चुके हैं। ग्यारह किलोमीटर हो गए, सिर्फ ग्यारह बारह किलोमीटर हो गए, क्योंकि अभी ये थोड़ा सा आउटर स्कर्ट दिखा रहा है। सो गाइस हम हाईवे पहुंच चुके हैं एन एच फिफ्टी टू, और अभी हमें ये सीधा सीधा मुंबई ले जाएगा। ये मुंबई आगरा हाईवे शायद से, क्योंकि लेफ्ट में आगरा का साइन दिखा रहा था। यहाँ पे आगे कुछ साइनेजेस है, हमको पता चलेंगे। ओके, या हमको मुंबई दिखा, which is showing five hundred and seventy eight kilometers। तो चलो गाइस, अभी हमको मैप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये रोड अभी सीधा सीधा है। कहीं आगे रुक के चाय पीते हैं और ये थोड़ी मेरी बैग है ना उसको सेट करते हैं, क्योंकि ये बहुत आगे आई है, मुझे बराबर सपोर्ट नहीं मिल रहा, थोड़ा आगे झुक के बैठना पड़ रहा है। हमारा दिन का पहला टोल है। वैसे अब तक का सफ़र काफ़ी अच्छा रहा, आ, बस उम्मीद करते हैं हम घर भी अच्छी तरह से जाएं बिना कोई तकलीफ़ के। अभी देखो यार ये कैसे कभी कभी करेंगे एक दूसरे को ओवरटेक। सो गाइस अभी हम यहाँ पे रुके हैं, एक चाय पीते हैं। चाय पीना ज़रूरी है क्योंकि सुबह से मैंने कुछ भी नहीं खाया, तो चाय भी नहीं पिया, तो चाय पी के आगे निकल के फिर कहीं पे नाश्ता कर लेते हैं।
A few moments later.
Guys चाय चाय पी चुके हैं, ठीक थी, जो इंदौर वाली वैसे वाली टेस्ट नहीं थी। आ, तो चलो यहाँ से निकलते हैं अभी। अभी अगला ब्रेक एटलीस्ट सौ किलोमीटर, अस्सी से सौ किलोमीटर नहीं आते तब तक निकलेंगे, तभी खा जाऊँ खाऊंगा कुछ। तो वही से ये अभी घाट शुरू हो चुका है, मतलब पूरा फ्लैट प्लेन से अभी हम कहीं ना कहीं कहीं उतर रहे हैं। ये ट्रक्स की तो जान निकलती रहेगी ये चढ़ते चढ़ते, और उसके बीच में जो छोटी गाड़ियाँ फंसती है उनकी भी हालत ख़राब होती रहेगी। यार ये टवेरा वाला ओवरटेक करेगा कि नहीं मालूम नहीं, चलो यार मैं ही कर लेता हूँ। यहाँ पे काफ़ी सारी वार्निंग्स है आ, कि ये घाट बहुत स्टीप है ये सेक्शन, लेकिन इन्होंने ये दो लेन के बनाए हैं और वाकई में स्टीप है काफ़ी। पागल बेवकूफ़ है। हाँ ये देखो क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, ये तो एफ वन रेसर है यार। बहुत लंबा उतरना है भाई। तो गाइस ये एक तरफ का रोड बंद कर दिया, पता नहीं क्या हो गया, सारी गाड़ियाँ एक तरफ से जा रही है। ओवरटेक करूँ क्या मैं? कर लेता हूँ, नहीं तो इनके पीछे फंस जाऊँगा। तो जहाँ तक जा सकते हैं जाएंगे। क्लच प्लेट जलने की इतनी बू आ रही है। सो गाइस यहाँ पे ये ट्रक देखिए एक्सीडेंट हुआ है, इसी वजह से ये रास्ता बंद कर दिया। उसको उतार रहे हैं, क्रेन आई है, क्रेन से वो ट्रक को अभी सीधा कर रहे हैं। ओके तो शायद से हमको अभी ये डाइवर्जन मिल जाएगा। और ये क्रॉसिंग है रिवर, मोस्ट प्रोबेबली नर्मदा हो सकती है, I am not sure about it, but ये ब्रिज काफ़ी ऊंचा है, बहुत डीप है नदी यहाँ से। सो गाइस अभी हम यहाँ पे रुके हैं साइड में छाँव देख के। सौ किलोमीटर पूरे हो गए तो थोड़ा सा पानी पी लेते हैं और थोड़ा बायो ब्रेक लेते हैं। गाइस रोड है ना ज़बरदस्त है एकदम यहाँ के, आ, मतलब टॉप टू टॉप गाड़ी जाती है और बीच बीच में स्पीड ब्रेकर्स आते हैं, that's it. वो भी गाँव जो गाँव वगैरह आते हैं वहाँ पे स्पीड ब्रेकर्स होते हैं, बट अदरवाइज रोड सुपर्ब है। मैंने आते वक्त भी आपको यही बोला था। We have done hundred and fifteen kilometres, Mumbai is four seventy two from here. अभी ओंकार का फ़ोन आया था कि वो सेंधुआ पहुंचा है, वो बहुत जल्दी निकला मेरे, क्योंकि मैं थोड़ा सोया वगैरह और वो रेडी वगैरह होकर निकल गया। अराउंड एट ओ क्लॉक या सेवन थर्टी एट ओ क्लॉक निकल गया। मैं नाइन थर्टी को निकला, नाइन थर्टी मतलब ऑलमोस्ट क्वार्टर टू टेन हो गए थे। बीच बीच में क्रॉसिंग है ना काफ़ी खतरनाक होते हैं, और लोग लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट कहीं से भी आ जाते हैं, थोड़ा संभाल के चलाइए।
कितनी सारी मुर्गियां लेके जा रहे हैं साथ में। इस हम पहुंच चुके हैं एमपी और महाराष्ट्र की बॉर्डर पे। ये जो आ, आगे आपको जो दिख रहा है that is check post. चलो welcome to Maharashtra, back to Maharashtra, जय महाराष्ट्र। यार ये क्या कर रहे हैं यार, यहाँ से गाड़ियां आ भी रही है, यहाँ से गाड़ियां जा भी रही है। तो ये चेक पोस्ट है, आप लेफ्ट लेफ्ट में देख रहे हो और राइट में भी, एक एंट्री के लिए एक एग्जिट के लिए। पता नहीं यहाँ पे गुजरात जैसी तो वो चेकिंग नहीं होती रहेगी क्योंकि गुजरात ड्राई स्टेट है, तो गुजरात में दोनों तरफ से अगर राजस्थान से भी आप एंटर करते हो तभी भी चेकिंग होती है, महाराष्ट्र से भी एंटर करते हो तभी भी चेकिंग होती है। और इनफैक्ट दमन से जब भी आते हो, दमन दमन एक यूनियन टेरिटरी है, तो वहाँ पे एक्साइज वगैरह नहीं लगता है, तो वहाँ पे शराब सस्ती है, तो वहाँ पे भी काफ़ी चेकिंग होती है। तो ये हमारा तीसरा टोल है आज का, हमने दो टोल ऑलरेडी क्रॉस कर चुके हैं। सेंधवा, तो वैसे टोल प्लाजा क्रॉस करके हम रुक गए यहाँ पे, थोड़ी नींद जैसे हमको आ रही थी, झपकी जैसे लग रही थी, तो हमने अभी यहाँ पे एक मॉन्स्टर ड्रिंक, एनर्जी ड्रिंक पिया थोड़ा सा फ्रेश होने के लिए। ब्रेकफास्ट अभी भी बाकी है और मैं जगह ढूंढ रहा हूँ ब्रेकफास्ट करने के लिए, जो अभी मुझे अभी तक मुझे मिली नहीं है। आ, तो चलो यहाँ से आगे जाते हैं, देखते हैं कहीं पे। आ, अभी लंच ही कर लेंगे, ब्रेकफास्ट की टाइम निकल चुकी है। सो गाइस ये फिर से अभी ये घाट शुरू हो गया, आप देख सकते हो ये वही सेक्शन है जो हमने उस दिन जो ठोका था ना, वो दो गाड़ी सेफ एक्सप्रेस और वी आर एल लॉजिस्टिक का, ये शायद से वही है। काफ़ी स्टीप है, आप देख सकते हो कैसे ब्रेक सप्लाई कर रहे हैं गाड़ी कंट्रोल करने के लिए। हमको तो इतनी मेहनत करनी पड़ती नहीं है। अबे यार, दुर्घटना संभावित क्षेत्र। इस घाट का नाम काले घाट है क्योंकि वो पीछे एक साइन था, Kale Ghat Sendhwa road authority something था। तो यहाँ से धुले दिखा रहा है eighty two kilometre, Nashik is two hundred thirty seven.
और ये स्लोप देखिए, मैं कुछ एक्सेलरेटर भी नहीं दे रहा हूँ, लेकिन गाड़ी भाग रही है भाग रही है, भागने की कोशिश करिए आगे आगे आगे। तो यही सेक्शन है जहाँ पे आपको थोड़ा सावधानी से गाड़ी चलानी पड़ेगी। This is the real M P and Maharashtra का बॉर्डर, और जो अभी हम एंटर कर रहे हैं, वो जो पिछला मैंने दिखाया था वो कुछ M P integrated check post था, पता नहीं क्या है एग्जैक्टली वो, but this is the exact Maharashtra M P check border. और अभी हम एंटर कर चुके हैं महाराष्ट्र में, तो बोलो जय महाराष्ट्र। मैंने अभी थोड़ी देर पहले ना दो सौ का पेट्रोल डाला, क्योंकि एक सिंगल डंडी सिंगल डंडी बची थी और एम पी में तीन रुपये महंगा है पेट्रोल। तो अभी अब महाराष्ट्र एंटर कर चुके हैं, तो अभी कहीं फुल करेंगे टैंक। तो इसकी माँ का देख सकते हैं अभी ये धूल, ये उल्टा है डंपर वाला, पूरी धूल उड़ा के चला गया। तो चलो गाइस, हम लोग यहाँ पे रुके थे एक बायो ब्रेक के लिए। We completed two hundred twenty one kilometres, twenty two kilometres. So guys यहाँ पे क्रॉसविंड इतनी जबरदस्त है ना, आप सेवेंटी के ऊपर ले ही नहीं जा पा रहे हो। सो गाइस अभी हम यहाँ पे रुके थे पेट्रोल भरने के लिए और पेट्रोल फुल कर दिया। ऑलमोस्ट ख़त्म होने आया था और कभी कितनी देर से कोई भी पंप नहीं आ रहा था। तो चलो यहाँ पे अभी फुल कर दिया है। और अगर मैं आपने मेरा पहला वाला वीडियो देखा है जहाँ पे हम लोग रुके थे पी you see करने के लिए, वहाँ पे ओमकार है। तो हमने धुले तो क्रॉस कर चुके हैं ऑलरेडी, और पता नहीं अभी ये पॉइंट कितनी दूर है यहाँ से। तो चलो देखते हैं, अगर वो मिलता है तो मिलेंगे, नहीं तो फिर उसको बोलेंगे आगे चले जा करके, अननेसेसरी उसको रुका के फ़ायदा नहीं है। तो ये चौथी बार मैं पेट्रोल भर रहा हूँ, मतलब एक बार जाते समय, दो बार जाते समय, एक बार एम पी में मतलब इंदौर में, और ये अभी। और इसके बीच में मैंने दो सौ रुपये का पेट्रोल डाला अभी एम पी क्रॉस करने के लिए। तो चलो फिर चलते हैं। So far the journey is great, no issues. We have completed two hundred sixty two hundred sixty kilometres.
A few moments later.
तो गाइस यहाँ पे कुछ लफड़ा हो गया, ये ओमकार हमको मिल चुका है, देखिए वो खाने के लिए बैठा है, और हम भी यहाँ पे पहुँचे, लेकिन यहाँ पे कुछ और ही चल रहा है।
तो गाइस खाना हो चुका है, ज़्यादा कुछ खाया नहीं मैंने क्योंकि हैवी हो जाएगा। रोटी और डबल फुल फ्राई बस वही खाया। तो अभी थोड़ा देर और यहाँ पे रुकते हैं, आधा घंटा हो गया ऑलमोस्ट, और थोड़ी देर रुकते हैं फिर यहाँ से निकलते हैं। अभी हमारे दो सौ साठ किलोमीटर कंप्लीट हो गए और ऑलमोस्ट उतना ही अभी जाना है, इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा। और फिर मिलते हैं आपको रास्ते पे।
आपका एज कितना है?
मेरा फोर्टी सेवन।
ओके, अभी राइडिंग शुरू कर रहे हैं क्या?
नहीं, राइडिंग तो मैं काफ़ी पहले से करता हूँ, लेकिन वो छोटी मोटी रहती है, सौ दो सौ तीन सौ किलोमीटर।
ओके
मैं अक्सर यानी मैं अ, मुंबई जाता हूँ तो टू व्हीलर से ही जाता हूँ।
ओके, आपका नाम क्या है?
हाँ। हाँ, मोमिन अब्दुल हमीद।
ओके सो दोस्तों देखिए जो फोर्टी सेवन देखिए राइड कर रहे हैं अभी भी, और मुंबई पुणे, सॉरी यहाँ से ही जाते हैं मुंबई, धुले से, धुले मुंबई मारते हैं। चलो sir bye, take care.
okay, फिर मिलते हैं।
पक्का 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 यूट्यूब पे मिलते रहेंगे।
जी।
तो चलो गाइस अभी निकल रहे हैं यहाँ से, खाना हो गया, अभी और तीन सौ किलोमीटर मारना है। Thank you thank you.
कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये?
तो we have done two hundred sixty five kilometre till now from our hotel, और लगभग इतना ही बाकी रहेगा हमको घर पहुंचने के लिए, इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा। यहाँ पे रुके थे चाय पीने के लिए, आ, खाना खाना वो थोड़ी झपकी आ जाती है यार, इसलिए मस्त चाय मारा। उम्मीद करते हैं कि चाय से अभी थोड़ा फ्रेश लगेगा। तो ऋषि भाई हेलमेट पहनते हुए, इनका घर अभी कुछ नहीं, एक सौ दस एक सौ पंद्रह किलोमीटर बाकी है, दो घंटे में पहुंच जाएंगे। मुझे और आगे दो घंटे जाना है, दो ढाई घंटे तीन घंटे। तो चलो गाइस फिर मिलते हैं आगे। सो गाइस अभी हम पहुंच रहे हैं चांदवड़ करके जगह है, यहाँ से और आठ एक किलोमीटर रहेगा। और ये घाट सेक्शन शुरू हो गया, बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत अच्छे कर्व्स है, मतलब बाइकर्स के लिए पैराडाइज बोल सकते हैं। एंड the views ultimately देखते रह जाओगे आप, बारिश में यहाँ पे आओगे तो बहुत मजा आएगा। मैं जो बोला था चांदवड़, ये आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में ऊपर ये मंदिर है, कोई फेमस मंदिर है ये, एग्जैक्टली मुझे मालूम नहीं है, लेकिन ओमकार मुझे बोल रहा था कि गाइस आप देख सकते हो आ, सामने ये पुराना एक गेट है, ये माँ अहिल्याबाई होलकर इनका फोर्ट है, उसी का गेट है ये।
A few moments later.
So guys अभी हम पिंपल गांव में, ये पीछे टोल है एंड uh, ओमकार ओमकार का फ्रेंड आया है वल्लभ, हमको uh, देखने के लिए, मिलने के लिए।
हेलो गाइस, पहली पहली वीडियो में देखा होगा, पहली वीडियो में देखा होगा इसको।
हाँ, इसको पहले वीडियो में देखा रहेगा। एंड ये हमारा ऋषिकेश मास्टर, सगळ्या डिशेस ह्याच्याच हातात केल्या आम्ही, दिल्या व्हिडिओ करायला शूट।
मैं ऋषि।
तो यहाँ पे चाय पीने के लिए रुके हैं। अभी भाई का घर तो नज़दीक आ गया है, मुझे और दो सौ किलोमीटर जाना है, जान पे आ रहा है, तो चलो देखते हैं। भाई की ब्यूटी है
सवय झाल्या।
और वो पीछे हमारी काशी।
भाई अभी साढ़े पाँच बज चुके हैं और हम लोग आए।
यहाँ पे हमने आधा घंटा टाइम पास किया और अभी निकल रहे हैं।
हमको बहुत दूर जाना है, अंधेरा हो रहा है। मैं टारगेट करता हूँ कि हमेशा अंधेरे के पहले, अंधेरा होने के पहले पहुँचूँ लोकेशन, लेकिन चलो ठीक है, घर जाना है तो अंधेरा भी सहन कर लेंगे। तो सामने ये सूरज डूब रहा है। सो गाइस, अगर आपको याद है आते समय हम यहीं पे मिले थे ओमकार को, इसी पॉइंट पे, तो वहाँ पे वापस पहुँचे हैं। अभी ओमकार की बैग दे देंगे। ओमकार की बैग मैंने अपने टेल बैग के ऊपर माउंट कर की है, तो उसको उतारते हैं, ओमकार को देते हैं एंड then हमारा अगला सफ़र शुरू करते हैं घर जाने का। सो भाई ओमकार को अलविदा कहते हैं, वल्लभ को अलविदा कहते हैं। Good bye guys, thank you, it was nice, good time spend with you. और अपना हीरो ऋषिकेश, छप्पन भोग का हीरो। चलो बाय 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 बाय,
Ride safe.
जय महाकाल।
जय श्री महाकाल, जय श्री राम। मिलता अभी सीधा मुंबई पे।
हम चलो guys, bye bye bye. So guys, यहाँ से अपना घर है एक सौ पचास किलोमीटर एग्जैक्टली, जिसको कम से कम तीन साढ़े तीन पौने चार घंटे भी लग सकते हैं। तो चलो अभी अंधेरा हो गया, मैं अवॉइड करता हूँ अंधेरे में ड्राइविंग करने का, लेकिन क्या करें अभी कोई ऑप्शन नहीं है। सुबह अगर अगर लेट नहीं होते तो ये टाइम पे हम घर पे पहुंच जाते थे। तो अभी घर पे पहुंचते हैं और फिर रास्ते में अगर कुछ रहेगा तो आपको मैं बताता हूँ, तब तक के लिए बने रहिए। सो गाइस, अभी हम कसारा घाट उतर रहे हैं और अपनी लाइट एकदम बहुत अच्छी तरह से काम कर रही है। ये काफ़ी सारे रम्बलर्स डाले हैं टू अवॉइड एक्सीडेंट्स, क्योंकि ये काफ़ी स्टीप घाट है और जाने वाला अलग है, आने वाला आने के लिए अलग रास्ता है ना, इसकी वजह से गाड़ियाँ बहुत स्पीड में आती है। और आप लाइट्स का फोकस दे सकते हो, उनको कोई जल्दी नहीं है, आराम से गाड़ी चला रहा हूँ मैं, because दो इस घाट से मैं बहुत बार आया हूँ, लेकिन नाइट को थोड़ा सा इजीली लेना ही अच्छा है।
तो गाइस रात के सवा नौ बज चुके हैं और हम ऑलमोस्ट पहुंच चुके हैं। यहाँ से मेरा घर डेढ़ किलोमीटर है, तो मैंने सोचा यहीं पे ये वीडियो क्लोज कर देता हूँ। और हमने कवर किए हैं five hundred and forty forty six यहाँ पे दिखा रहा है, तो और दो किलोमीटर ऐड करो, five hundred and forty eight kilometre बारह घंटे में, जिसमें ऑलमोस्ट डेढ़ से दो घंटे हमारा ब्रेक था। तो चलो फिर अभी जाते हैं घर पे। इसी के साथ मैं वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और यहाँ तक देखा है वीडियो तो लाइक करना ना भूलिए। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय महाकाल।